तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं studio master 2.0 के बारे में होने वाला है। आज हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर का कितने ओम पर कितना बेस और कितना टॉप चला सकते हैं, और आपको लास्ट में प्राइस भी बताने वाला हूं, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम बात करेंगे studio master P series 2.0 के बारे में। तो गाइस, आप पहले देख सकते हैं इसका फ्रंट पर, इसका फ्रंट लुक जो दिया गया है बहुत ही बेटर इसका दिखाई देता है। आप देख सकते हैं इसका studio master प्रोफेशनल का एक लोगो आपको दिखाई दे रहा है, और उसके जस्ट बगल में आप देखेंगे तो ड्यूअल चैनल का एम्पलीफायर है। तो चैनल ए और चैनल बी आपको दो चैनल का गेन वॉल्यूम आपको दिखाई दिया गया है। वॉल्यूम के बगल में देखेंगे चैनल ए और चैनल बी के वॉल्यूम के बगल में आप देखेंगे तो एक on, mute, signal, limiter, temperature का आप इंडिकेटर देख सकते हैं। चैनल ए और चैनल बी में दोनों में दिया गया है। उसके नीचे आएंगे तो आप दो हैंडल दिया गया है, और हैंडल के बगल में देखेंगे तो आपको दो एयर क्रॉसिंग जाली दिया गया है, और उसके बीच में आएंगे तो आपको देखेंगे बड़ा सा एक लोगो आपको दिखाई देगा जो प्रोफेशनल स्टूडियो एम्पलीफायर 2.0 मेंशन दिया गया है। उसके जस्ट बगल में आप आएंगे तो देखेंगे एक ऑन और आपका स्विच दिया गया है जिससे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, हम बात करेंगे इसका बैक पैनल पर। इसका बैक पैनल पर बात करें तो आप पहले तो आप देखेंगे दो कूलिंग फैन आपको मेंशन दिया गया है, जो आप देख सकते हैं दो कूलिंग फैन आपको दिखाई देगा। उसके बगल में आप देखेंगे आउटपुट के लिए चैनल ए और चैनल बी का आउटपुट दिया गया है, जो इस स्पीकर सॉकेट में दिया गया है, जो आप चैनल ए और चैनल बी का आउटपुट आप कर सकते हैं। हम बात करेंगे इनपुट का, तो इनपुट का बात करें तो उसके बगल में आप देखेंगे इनपुट दिया गया है, जो एक्सएलआर और जैक पिन दोनों में आप इनपुट देख सकते हैं, जो काफी आपको अच्छा दिखाई देगा। और उसके बगल में आप देख सकते हैं बीच में आपको ये क्रॉसओवर भी सेटिंग दिया गया है इस एम्पलीफायर में, आप देख सकते हैं, जिसमें आप लो कट। तो चलिए गाइस, हम बात करेंगे स्पेसिफिकेशन और लोड कैलकुलेशन के बारे में। तो पहले हम देखेंगे टू ओम पर। टू ओम पर आप देखेंगे तो इसका पर चैनल एक हजार वाट का आउटपुट निकलता है। तो आप समझ सकते हैं ये डुअल चैनल का एम्पलीफायर है, दो हजार वाट का एम्पलीफायर है, तो पर चैनल इसका एक हजार वाट का आउटपुट निकलता है। तो अगर आप टॉप चला रहे हैं तो आपका टॉप का स्पीकर दो सौ पचास वाट का होना चाहिए। आप एक चैनल में चार स्पीकर यानी कि दो टॉप चला सकते हैं, और चैनल बी में आप दो टॉप चला सकते हैं। अगर टॉप चलाना चाहते हैं तब चला सकते हैं, प्लस आप पचास पचास वाट का एचएफ भी लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे फोर ओम पर। फोर ओम पर बात करें तो इसका पर चैनल आठ सौ वाट का आउटपुट निकलता है। जो आठ सौ वाट का आउटपुट निकलता है तो आपका पर स्पीकर चार सौ वाट होना चाहिए। आप कम से कम चार सौ वाट लगा सकते हैं। जो एक टब आपका आठ सौ होगा, प्लस पचास वाट का एचएफ भी लगा सकते हैं, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं, आप लगा सकते हैं, कोई रिस्पॉन्स में कोई कमी नहीं आएगा, आप लगा सकते हैं। आपका पर स्पीकर चार सौ वाट का होना चाहिए। तो एक टॉप चैनल ए, ए में, चैनल ए में एक टॉप और चैनल बी में एक टॉप, दोनों चैनल पे एक एक टॉप लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा फोर ओम पर, कोई दिक्कत नहीं, आप बजा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे एट ओम पर। एट ओम पर बात करें तो इसका पर चैनल पाँच सौ वाट का आउटपुट निकलता है, तो आप चला सकते हैं। अगर बेस चलाना चाहें तो पाँच सौ वाट का बेस भी चला सकते हैं, आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे ब्रिज मोड पर। अगर ब्रिज मोड पर चलाएंगे तो आप बेस चला सकते हैं, जो फोर ओम पर आपका 2000 वाट का आउटपुट निकलता है तो आपका पर स्पीकर 1000 वाट का होना चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि आप, आपको मैं बता दूं, इसमें आप बेस भी चला सकते हैं, ब्रिज मोड का इसको यूज कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं, आप लगा सकते हैं। आपके पास हैवी वाटेज का स्पीकर है तो आप लगा सकते हैं। एक एक हज़ार वाट का दो बेस आप लगा सकते हैं ब्रिज मोड में फोर ओम पर। आपको पता है चैनल ए मतलब चैनल वन ही काम करेगा ब्रिज मोड में। 2000 वाट का आउटपुट निकलता है तो आपका पर स्पीकर एक एक हज़ार वाट का होना चाहिए, आप लगा सकते हैं, नो डाउट बहुत अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलने वाला है। चलिए दोस्तों हम बात करेंगे इसका एट ओम पर। एट ओम पर बात करें तो सोलह सौ वाट का इसका आउटपुट निकलता है। इसमें भी आप एक स्पीकर ओनली वन स्पीकर आप चला सकते हैं, जो पंद्रह सौ वाट का आर एम एस पावर में होना चाहिए आपका स्पीकर। अगर पंद्रह सौ वाट का स्पीकर है तो आप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, आप बजा सकते हैं। चलिए हम बात करेंगे इसका डैम्पिंग फैक्टर का। इसका डैम्पिंग फैक्टर की बात करें तो आपको दो सौ इसका डैम्पिंग फैक्टर दिया गया है। अगर आप बेस चला रहे हैं तो आपका डंपिंग फैक्टर इसका 200 दिया गया, आपको पता है, तो बहुत आपको क्वालिटी उतना नहीं मिलेगा। अगर आपके पास एक ही एम्पलीफायर है तो बेस भी चला सकते हैं, मगर आपको अगर अच्छी क्वालिटी का बेस चाहिए, वाइब्रेशन और पंच चाहते हैं अच्छी क्वालिटी का, तो आपका एम्पलीफायर इसको दूसरा लेना पड़ेगा, जो कम से कम छह हजार वाट या साढ़े सात हजार वाट का होना चाहिए। studio master का ले सकते हैं, जो आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। चलिए हम बात करेंगे इसका वेट का। इसका वेट का बात करें तो उन्नीस के जी इसका अप्रोक्स वेट दिया गया है, जो अच्छा इसका वेट माना जाएगा। चलिए हम बात करेंगे इसका प्राइस का। प्राइस का बात करें तो यह अट्ठाईस हजार का आसपास ये पड़ जाएगा, जो हमारे मार्केट में अट्ठाईस हजार पड़ेगा। आपके आपके मार्केट में एक हजार दो हजार ऊपर नीचे हो सकता है, मगर समथिंग अट्ठाईस हजार के आसपास में आपको मिलने वाला है। चलिए दोस्तों ये एम्पलीफायर आप कहीं भी लें, आप studio master और आहूजा एजेंसी पर ही जाकर ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो मुझसे भी ले सकते हैं, जो नंबर मेंशन दिया गया है स्क्रीन पर, आप इस पर आप कॉल कर सकते हैं और इसकी पूरी जानकारी भी ले सकते हैं। उसके बाद आप एम्पलीफायर हमसे भी परचेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो का लाइक करिए और बेल आइकन ऑल में जरूर सेट करिए। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो पाना चाहते हैं तो कमेंट करिए, आपको टॉपिक पर जल्द से जल्द वीडियो लाने की कोशिश रहेगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।